तो हम इस सेक्शन में पहले ऑयल और गैस से स्टार्ट करेंगे, उसका ओरिजिन देखेंगे कि कैसे स्टार्ट होता है, उसकी उसका कहाँ से शुरू होता है ये, और उसके बाद वो देखेंगे कि कहाँ तक पहुँचता है उस वक्त तक के जब तक कि तेल निकाला ना जाए। तेल निकालने तक की बात रहेगी, तेल निकालने के बाद की बात जो है वो डिस्टिलेशन वगैरह वो दूसरे सेक्शन में देखेंगे। तो पहले हम ऑयल और गैस के ओरिजिन के बारे में बात करते हैं। तो ये आ, ये जो है सबसे जो बुनियादी तौर पे काम शुरू होता है वो उन चीज़ों से शुरू होता है जिसको हम देख नहीं सकते, वो उनको कहते हैं प्लैंकटन, स्पेशली ज़ू प्लैंकटन। ज़ू प्लैंकटन एक एक एनिमल होता है छोटा सा। अब मैं उसकी तस्वीरें आपको दिखाऊं, ये सारे ज़ू प्लैंकटन के एग्जाम्पल्स हैं। अब ये देखें, इनका साइज़ देखें, 300 से लेके 600 तक के, 600 माइक्रॉन तक के। अगर आप बहुत ज़्यादा गौर करेंगे तो शायद आपको नज़र आ जाए, ये बिल्कुल वो लाइट वेवलेंथ के अंदर है, 400 से 750 नैनोमीटर तक, 400 से 7 नैनोमीटर में, ये तो माइक्रॉन के अंदर है। तो ये आपको नज़र तो आ जाएगा, लेकिन वो बहुत छोटा सा है, बहुत ही छोटा सी चीज़ें हैं, लेकिन सारा समंदर इनसे भरा हुआ है। ये ना जो पानी है उसका जो वॉल्यूम है उसके वॉल्यूम से बिल्कुल तकरीबन मैच करता है इनका वॉल्यूम। अब बड़ी बड़ी जो वेल मछलियाँ हैं ना, वो वेल मछलियाँ क्या खाती हैं? ये खाती हैं। आप देखें दुनिया का सबसे बड़ा जानवर वेल मछली है। अब वो सिर्फ इन चीज़ों का खा के ज़िंदा रहता है। अब ये बिल्कुल इतनी छोटी छोटी चीज़ें, और ये ऑयल का जो अपना ओरिजिन है ना, वो ये सारी चीज़ें ज़ू प्लैंकटन। अब ज़ू प्लैंकटन, अच्छा अब आप एक एक बात देखें कि अगर फ़र्ज़ कीजिए आपने एक, आप मार्केट गए, आप एक गोश्त का टुकड़ा लेके आए, उसको आपने किचन में रख दिया और भूल गए कि भाई इसको पकाना था लेकिन कुछ हो गया, आप भूल गए उसको। दूसरे दिन आएंगे तो क्या होगा? वो बिल्कुल ख़राब हुआ होगा ना, उसमें से बू आएगी। तो क्या बू का मतलब क्या होता है? बू का मतलब ये होता है वो जो उनके प्रोटीन्स जो है ना गोश्त के अंदर, वो ब्रेक हो जाते हैं। उसकी ब्रेकआउट की वजह से गैस निकलती है। वो गैस जो है वो आप सूंघते हैं तो नज़र आता है कि भाई ऐसी चीज़ें हैं। वो प्रोटीन कैसे ख़राब हो जाते हैं? वो ऑक्सीडाइज हो जाते हैं। जो हवा होती है ना उसकी वजह से वो उसमें ऑक्सीडेशन होती है, वो ऑक्सीडाइज हो जाते हैं। बाज़ जगह पता नहीं पाकिस्तान में ये होता है कि नहीं, बाज़ दफ़ा लोग गोश्त को लेके एक प्लास्टिक बैग में डाल के और एयर उसमें से सक कर लेते हैं, वैक्यूम कर लेते हैं। फिर वो गोश्त जो है वो आप रखते हैं, बाहर भी रखते हैं, फ्रिज में रखें तो कुछ तीन चार हफ्ते चलेगा, बाहर भी रखेंगे तो एक दो दिन बाहर रखें कोई ख़राब नहीं होगा, क्योंकि अंदर कोई ऑक्सीजन नहीं है, तो इस वजह से उसकी जो प्रोटीन है वो ऑक्सीडाइज नहीं होती। तो गोश्त ख़राब होने का मकसद होता है प्रोटीन की ऑक्सीडेशन है, और प्रोटीन तो आपको पता है कितना होता है सारे गोश्त के अंदर। तो वो यही चीज़ें हैं। अब ये जो है ये भी सारी प्रोटीन है, ये जो जू प्लैंकटन है ये सारे प्रो, प्रो, प्लैंकटन है, और इनकी जो उम्र होती है ना वो एक आध दिन होती है, बल्कि घंटों में होती है। वो आते हैं, जो कुछ काम होता है उनका करते हैं। यकीनन इकोलॉजी में कोई उनका वैल्यू है। सबसे बड़ी वैल्यू तो ये है कि मछलियों का खाना बन रहा है, लेकिन वो मर जाते हैं। उसके बाद मरने के बाद कहाँ जाते हैं? वो सारा का सारे जो जू प्लैंकटन है ना नीचे आ रहे हैं समंदर के अंदर, और वो मीटर टॉल उनकी लेयर बन रही है। कितने सारे, अब अंदाज़ा करें कितना सारा होगा। अच्छा, समंदर के अंदर क्या होता है? ऊपर रहें तो मछलियाँ तो ऊपर ही रहती है ना, बहुत ही कम ऐसी मछलियाँ होती हैं जो डीप सी के अंदर हो। क्यों? क्योंकि वहाँ ऑक्सीजन कम होती है, राइट। तो ज़्यादातर मछलियाँ ऊपर या शैलो सीज के अंदर होती हैं। बहुत कम ऐसे एनिमल हैं जो लो ऑक्सीजन कंटेंट में नीचे आ सकते हैं। बाज़ लोगों का कहना यह है कि वो ऑक्सीजन और कार्बन से नहीं चलते, वो चीज़ें सल्फर से चलती हैं। वो अभी उसकी थ्योरी प्रूफ नहीं हुई है, लेकिन वो ऑक्सीजन कम होती है तो वहाँ नहीं होता इन लोगों का गुजारा। तो ये सारे जब चीज़ें प्लैंकटन नीचे आ गई ना, अब ये रॉट होना शुरू हो जाती है। रॉट जैसे गोश्त ख़राब होने की बात है ना, लेकिन ऑक्सीजन नहीं है, तो वो जो प्रोटीन है वो जो ब्रेकआउट होता है वो फिर ऑक्सीडाइज नहीं हो पाता। वो ऑक्सीडाइज नहीं हो पाता तो प्रोटीन है, फैटी एसिड्स हैं उसके अंदर, तो ये सारे प्रोटीन जो है कन्वर्ट हो जाता है फैटी एसिड्स के अंदर। फैटी एसिड्स का मतलब तेल। तो ये सारी चीज़ें, अब ये देखें कितना छोटा ये चीज़ है। अब ये छोटी सी चीज़ अगर ऑक्सीडाइज नहीं हुई और चेंज होगी ऑयल के अंदर तो कितना ऑयल निकलेगा इन इनसे। लेकिन इनका मास इतना ज़्यादा होता है ना कि उनको अगर आप कन्वर्ट करें ना तो फिर then you can get a little bit of oil out of all of these zooplankton. तो ये एक बड़ी आ, कमाल की बात है कि किस तरह एक छोटी सी चीज़ जो है वो इतनी बड़ी आ, इतना सारा ऑयल जो है वो बना देती है। अब ये जैसे इस ग्राफिक्स में देखें कि ये जो है प्लैंकटन, जू मछलियाँ खा रही हैं जू प्लैंकटन, जो बचे जो मरे वो नीचे आके जमा होते जा रहे हैं। अब जैसे जैसे नीचे आते जमा हो रहे हैं तो समंदर में क्या होता है, दरिया से रेत आती है, सब सैंड आती है, वो नीचे वो भी जमा होती है। तो जू प्लैंकटन की लेयर आ गई, ऊपर से सैंड की लेयर आ गई, तो जू प्लैंकटन बिल्कुल ऑक्सीजन ख़त्म हो गई उसके अंदर। ऑक्सीजन ख़त्म हुई, प्रेशर बढ़ता गया, प्रेशर बढ़ता ऊपर से और नीचे से, यकीनन अर्थ का मेंटल जो है वो काफ़ी गर्म है, और नीचे से गर्मी है, ऊपर से प्रेशर है और ऑक्सीजन नहीं है। तो इसका मतलब ये सारे का सारा जो है ना, सारे का सारा तो नहीं, मेजॉरिटी इसका जो कन्वर्ट, जो मास है वो कन्वर्ट हो जाता है तेल के अंदर। लेकिन ये सब तेल का जो कन्वर्जन है ना, ये सब मिला के भी बहुत ही छोटी छोटी पॉकेट्स बनती हैं तेल की। उसके अलावा भी एक और प्रोसेस चाहिए जिससे तेल बिल्कुल पूरा बने और एक जगह जमा हो जहाँ जाके हम उसको कलेक्ट कर सकें। तो ये जो है ये इस तरह का पॉकेट बनता है। अब ये देखें कैसे ऊपर वाले उसमें देखें कि सारी ये तेल की पॉकेट्स बनी है, वो वो तो बन गया, वो पहला स्टेप पूरा हो गया। अब दूसरा स्टेप ये है कि ये जो छोटे छोटे पॉकेट्स हैं उनको कैसे कंडेंस किया जाए एक जगह जहाँ पे इतनी मिकदार में तेल हो कि वो ज़रूरत कि उसको निकाला जा सके। हर जगह तेल होता है। जब अब मैं आपको शेल सैंड के बारे में मैंने पहले ही बताया था, टार सैंड के बारे में, उसमें ये होता है कि वो तेल इकट्ठा नहीं होता, वो हमेशा मिट्टी के साथ मिला हुआ होता है, उसको अलग से निकालना पड़ता है। लेकिन वो नहीं होता, ज़्यादातर तेल के जो कुएँ होते हैं उसमें तो तेल होता है ना, सिर्फ मिट्टी विट्टी तो नहीं होती, सिर्फ तेल निकालते हैं उसके अंदर। उसके लिए फिर एक जियोलॉजिकल प्रोसेस होता है, जो अर्थ जो चेंज होती है ना, जो मूवमेंट होता है अर्थ का, जो ऐसे प्रेशराइज करती है, वो ऊपर से ये सैंड है और वो है प्लैंकटन की लेयर है, और नीचे से फिर जियोलॉजिकल प्रोसेस से उसको प्रेस प्रेशर मिलता है। अब जैसे जैसे प्रेशर मिलता जाएगा ये सारी चीज़ें उसकी प्रेशर की वजह से कंडेंस होती जाएंगी। अब प्रेशर की वजह से क्या होता है, ये देखें, ये ऐसा स्ट्रक्चर बनता है, कोनिकल स्ट्रक्चर। तो अभी मैं आपको तस्वीर दिखाऊंगा। ये कोनिकल स्ट्रक्चर लोग ऊपर से देखते हैं कि कहाँ है ऐसी कौन। तो जो सर्वे वाले जो होते हैं, सबसे पहले जो सर्वे करते हैं वो यही देखते हैं कि ये ऐसे स्ट्रक्चर कहाँ मिलते हैं। वहाँ स्ट्रक्चर बिल्कुल फ्लैट लैंड हुआ, इसका मतलब वहाँ पे कोई जियोलॉजिकल प्रोसेस नहीं हुआ। अगर तेल भी है वो बिल्कुल डिस्पर्स है, उसको जाल के निकाल नहीं सकते एफिशिएंटली और इकोनॉमिकली। तो इसकी वजह से वो वो जियोलॉजिकल प्रोसेस का होना ज़रूरी है जिससे ऑयल सारा कंडेंस हो सके। तो ये सब मिला के इस किस्म की कॉनिकल स्ट्रक्चर्स बनते हैं और ये तमाम तेल जो है वहाँ जमा होता है। और तेल और गैस दोनों एक ही साथ प्रोड्यूस होती हैं। तेल भी कार्बन और हाइड्रोजन का मिक्सचर होता है, right, pentane, hexane, heptane, octane, ये सारी चीज़ें जो हैं ये तमाम कार्बन और हाइड्रोजन का मिक्सचर है। और गैस भी, पहला मिक्सचर, पहली गैस वही है मैथेन, कार्बन एक, हाइड्रोजन फोर, CH4, methane एक है ना। अब पेंटेन में पाँच कार्बन, हेक्सेन में छः कार्बन, वो जितने हैवी होते जाते हैं वो फिर तेल में बदलते जाते हैं। Methane, ethane, pentane, butane, sorry not pentane, butane, तो ये ये सब सिर्फ गैस हैं, क्योंकि वो हल्के होते हैं, उसमें कार्बन इतनी होते हैं तो वो हल्के रहते हैं, तो वो गैस रहते हैं, बाकी सब तेल में अंदर बंदे हैं। तो दोनों एक ही एक ही मैकेनिज्म है दोनों के बनने का। अब वो उसको, अब वो जब जमा हो जाए तो आप ऊपर से उसको उसको कैट कैट होल कहते हैं, उसको टेस्ट करते हैं कहाँ से निकला, कहाँ से निकला। वो एक साइस्मिक प्रोसीजर भी है, वो भी मैं आपको एक मिनट में बताऊंगा अभी। लेकिन वहाँ पे एक जगह लगा तो फिर तेल निकल आया, है ना। आसान तरीका ये है, हालांकि काफ़ी सारी मुश्किलात हैं। वो सिर्फ इससे पहले ऊपर से सर्वे करना पड़ता है, फिर नीचे से देखना पड़ता है। ये एक जगह ऐसी है एलए में, बिल्कुल बड़ा शहर, पूरा शहर, उसके बिल्कुल बीच में दो तीन ब्लॉक ऐसे हैं जहाँ पे ऐसा है कि वो तेल जो है वो ज़मीन के बिल्कुल करीब है, कोई इसके ख़ास इस्तेमाल की ज़रूरत नहीं। लेकिन पुराने ज़माने में लोग आते थे, तेल निकाल के ले जाते थे अपने और जलाते थे, रोशनी के लिए, गर्मी के लिए, सब के लिए। लेकिन ऐसी जगह है कि उसमें तेल है, कीचड़ है, सब कुछ, सब आके वहाँ फंस जाते थे। तो ये वहाँ पे इंसान भी, डायनासोर भी, सब वहाँ पे उसको उन्होंने एक सेक्शन बनाए, वो सारी चीज़ें उसने निकाल के उसने दिखाई हैं कि यहाँ यहाँ ये चीज़ें आती थी पानी के लिए और फंस जाते थे कि तेल है वहाँ, कीचड़ है। तो ये ये उसकी बात कर रहा था वो कोन्स की जो ऊपर से देखते थे। ये सऊदी अरेबिया का एक वो है पिक्चर, ऊपर से देखे नीचे नज़र आए कौन है वहाँ पे, और फिर उनको अंदाज़ा होता था कि शायद मुमकिन है कि यहाँ ऑयल हो। वहाँ जाके फिर उसकी साइस्मिक जो मैं बताऊँगा अगले सेक्शन के अंदर, और फिर उसके बाद उसके ड्रिलिंग करके देखते हैं कि कहाँ कोल मिला कहाँ नहीं मिला। वो इसमें बड़ी सारी कल्चरल चीज़ें भी हैं। कुछ लोग कहते हैं कि एक ख़ास वो है दरख्त की टनी, उसको ले जाके देखते हैं वो बताती है कि कहाँ है। वो कोई साइंस उसमें नहीं है, वो सिर्फ ऐसी दिमाग में है उन लोगों के। लेकिन ये चीज़ें बहुत ही साइंटिफिक तरीके से की जाती हैं, इसको सर्वे कहते हैं या साइस्मोलॉजिस्ट वगैरह, और साइस्मोलॉजी वाली कहानी है वो जो अगले सेक्शन में आपको बताऊंगा।